हेलो Friends, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल First Flight पे। मैं अनामिका आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Friends, थोड़ा सा वीडियो अपलोड करने में टाइम लग जा रहा है because मेरे भी एग्ज़ाम्स होने वाले हैं, तो उसके लिए सॉरी। आज हम करेंगे B A third year जी Hindi और हिंदी सिनेमा और उसका अध्ययन के अंतर्गत unit थर्ड, unit थर्ड का थर्ड पार्ट करेंगे डिजीटल कैमरा। इससे पहले मैंने unit फर्स्ट, unit सेकंड और unit थर्ड के कुछ पार्ट्स अपलोड कर दिए हैं, तो आप First Flight चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर वो वीडियोस देख सकते हैं और अपने एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों, इससे पहले मैंने हिंदी सिनेमा में कैमरे की भूमिका के दो पार्ट्स अपलोड कर दिए, पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड। हिंदी की सिनेमा में कैमरे की भूमिका और कैमरे के विभिन्न कोण। और आज हम करेंगे डिजीटल कैमरा। तो अगर आता है कि revolution of camera in Hindi cinema, तो आप ये सारे टॉपिक्स लिख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहले आपको पता होगा कि जो कैमरे मतलब कि जो सिनेमा बनाए जाते थे वो उससे मतलब उसका कैप्चर जो उसमें पिक्चर्स का कैप्चर्स कैसे किया जाता था पिक्चर्स को, तो मूवी कैमरे की हेल्प से किया जाता था। बट अब अब हर चीज़ डिजिटलाइजेशन की तरफ मूव कर रहा है, डिजिटल हो गया है, तो हिंदी कैमरे में भी डिजिटल कैमरे का यूज होने लगा है। अब हिंदी सिनेमा डिजिटल कैमरे से बेहतर परिणाम पाने की युग में या दिशा में प्रवेश कर चुका है। जैसे आप अगर एग्जाम्पल देखें तो इसमें रक्त चरित्र और स्टेनली का डिब्बा दो मूवीज़ है जिसमें डिजिटल कैमरे का बहुत बेहतर प्रयोग देखा जा सकता है। उसके बाद Friends हम करते हैं थोड़ा सा अंतर कि डिजिटल कैमरा आखिर डिजिटल कैमरे का यूज़ होने क्यों लगा, मूवी कैमरे में ऐसे कौन-कौन से फीचर्स नहीं थे जिसके वजह से डिजिटल कैमरे का यूज़ होने लग गया। तो अंतर हम देखें तो यह जो मतलब यह एक जो कैमरा है या जो डिजिटल कैमरा है वो डिजिटल रूप में वीडियो या स्थिर फोटोग्राफ या दोनों ले लेता है। अगर कोई ऑब्जेक्ट स्टेबल है तो भी कैप्चर कर लेता है, कोई मूवमेंट में है तो भी कैप्चर कर लेता है, और इलेक्ट्रॉनिक इमेज सेंसर के माध्यम से चित्रों को रिकॉर्ड कर लेता है। उसके बाद डिजिटल कैमरे के द्वारा वे सभी काम किए जा सकते हैं जो एक मूवी कैमरे के द्वारा नहीं किया जा सकता। रिकॉर्ड करने के इसमें क्या-क्या फीचर्स होते हैं, तो रिकॉर्ड करने के तुरंत बाद स्क्रीन पर इमेजों को प्रदर्शित किया, किया जा सकता है। एक छोटे से मेमोरी में बहुत सारे चित्रों को सेव करके रखा जा सकता है। इसमें आवाज़ के साथ-साथ वीडियो की रिकॉर्डिंग की जा सकती है और जो सेविंग का जो प्लेस है उसे क्या कर सकते हैं हम, उसे इरेज भी कर सकते हैं। इसमें ये सारे फीचर्स हैं जो कि एक मूवी कैमरे में नहीं है। उसके बाद हम कुछ समानता भी देखते हैं, जैसे कैमरा है तो कैमरे मतलब कैमरा में क्या होता है, दोनों का काम ही क्या होता है, कैप्चर करना। तो जो मूवी कैमरा है और जो डिजिटल कैमरा है उसमें कुछ समानताएं भी है। जैसे मूल रूप से ये मूवी कैमरे की तरह ही संचालित होते हैं, किंतु इसमें जो आमतौर पर जो चित्र लेने वाले उपकरण होते हैं पर प्रकाश को केंद्रित करने के लिए एक वेरिएबल, जो डिजिटल कैमरा है उसमें एक वेरिएबल डायफ्राम वाले लेंस लगे होते हैं जिससे ये कैप्चर करता है। ये मूवी कैमरे में नहीं होता। मूवी कैमरे की तरह इसमें भी इमेजर में प्रकाश की सही मात्रा, आप थोड़ा सा समानता देख रहे हैं कि प्रकाश की सही मात्रा की प्रविष्टि करने के लिए डायफ्राम और एक शटर का प्रयोग किया जाता है। मूवी कैमरे और डिजिटल कैमरे में बस एक आप अंतर अगर आ, मतलब डिफरेंस करें तो एकमात्र यही अंतर है कि इसमें प्रयुक्त जो डिजिटल कैमरा है उसमें प्रयुक्त होने वाले चित्र या उपकरण जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं या रास मतलब ये सारे क्या होते हैं, रासायनिक होने के बजाय इलेक्ट्रॉनिक होता है। इसमें इलेक्ट्रॉनिक होता है और मूवी कैमरे में रासायनिक होता है, ये सब चीज़ें। उसके बाद अगर हम देखें डिजिटल कैमरा कैमरे का यूज़ जो मतलब हमारे जो यंगस्टर्स हैं, जो युवा फिल्मकार हैं, उनके मतलब उन्होंने बहुत ज़्यादा यूज़ किया है और उससे मतलब फ़िल्म के क्षेत्र में क्रांति आ गई है, एक रिवॉल्यूशन आ गया है। तो अगर हम सिनेमेटोग्राफी का की बात करें तो सिनेमेटोग्राफर जो त्रिभुवन बाबू है उन्होंने इस दिशा में बहुत ज़्यादा मतलब डिजिटल कैमरे का बहुत यूज़ किया है। और अगर हम शाहिद कपूर की मौसम फिल्म की बात करें तो उसमें भी क्या है कि बहुत ज़्यादा इसका मूवी कैमरे का यूज़ किया गया है। उसके बाद जहांगीर चौधरी, ये सब विनोद प्रधान, ये सब ऐसे सिनेमेटोग्राफर है, फिल्मकार है जिन्होंने क्या किया है, जो डिजिटल कैमरा है उसका बहुत ज़्यादा प्रयोग किया है। उसके बाद आप लोग देख रहे हैं कि आजकल जो सिनेमा का दौर चल रहा है उसमें सिनेमा की की दुनिया में डिजिटल और एनिमेशन के इस्तेमाल से संभावनाओं के नए नए द्वार खुलकर सामने आए हैं। मतलब डिजिटल कैमरा से अब बहुत जल्दी कैप्चर किया जा सकता है किसी चीज़ों को और बहुत जल्दी उसे इरेज़ किया जा सकता है। मतलब आपने जस्ट कैप्चर किया और उसे आप प्रदर्शित कर सकते हैं, शो कर सकते हैं अपने ऑडियंस को। तो बहुत ज़्यादा जो वर्क हमारा है, वर्कलोड भी कम हो गया है और फीचर्स भी न्यू न्यू आ गए, एडिटिंग की बहुत ज़्यादा सुविधा हो गई है। तो यही जो पहले मूवी कैमरे कैमरे की सहायता से नहीं किए जाते थे, अब डिजिटल कैमरे की सहायता से बहुत ज़्यादा ये ईजी हो गया है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों में शेयर करना मत भूलिए। और Friends आज मतलब आज मैं ये भी कर दूँगी जो सिनेमा हमारा फोर्थ unit है, संभावनाएँ और चुनौतियाँ, ये भी कर दूँगी और एक दो दिनों में मैं सारे वीडियोस अपलोड कर दूँगी, तो आप लोग अपने एग्ज़ाम का प्रिपरेशन अच्छे से कर सकते हैं। तो थैंक यू सो मच दोस्तों अपना कीमती वैल्यूएबल समय देने के लिए।